जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे शानदार वीडियो में। दोस्तों आज का जो हमारा central idea हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बच्चों देख सकते हैं आप सबकी सरलता के लिए हमने बहुत ही कह सकते हैं शॉर्ट से शॉर्ट फॉर्म में लिखा ताकि आपको यार ये जो central idea बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझा पाऊँ और एक एक वर्ड को मैं आज आपको समझा के बताऊंगा। अगर हमारा कोई भी बच्चा इंग्लिश भी नहीं पढ़ता वो भी आज इस वीडियो को देखकर a thing of beauty का central idea 100% मैं गारंटी कर सकता हूं बच्चों कि आप लोग आज इसे जरूर तैयार करके जाएंगे और हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करके जाएंगे। मैं यहाँ पर आपको रटाऊंगा नहीं, हर एक शब्द के आपको हिंदी के साथ अनुवाद के साथ जो है मैं आपको सारा बताऊंगा, ताकि बच्चों मेरा जो टारगेट है कि मैं आपको एक कॉन्सेप्ट के साथ पूरा क्लियर कर सकूं और रटाऊं ना, और वो मैं आपको आज करके दिखाऊंगा। ठीक है, बस आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और उसके बाद आप लोग जरूर कमेंट करेंगे। तो बच्चों हमारा central idea a thing of beauty, पहले मतलब समझिए कि ये ए थिंग ऑफ ब्यूटी का मतलब क्या था। थिंक मतलब होता है विचार, यानी विचारों की सुंदरता के बारे में, यानी यह जो हमारा central idea है वह विचारों की सुंदरता के बारे में बहुत ही सिंपल है। मैं आपको सारा प्रोसेस बताऊंगा। ठीक है, तो देखिए शुरुआत यहाँ से होता है कि the poem a thing of beauty is composed by John Keats, यानी जो है हमारा पोएम मतलब होता है कवि, ए थिंग ऑफ ब्यूटी मतलब जो हमारा यह क्या है पोएम मतलब कविता, a thing of beauty is composed by, composed मतलब होता है रचित, बाय मतलब होता है किसके द्वारा, जॉन कीट्स के द्वारा, यानी जॉन कीट्स के द्वारा यह जो है ए थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है रचित है। ठीक है, आपको जो है ये पहला मालूम हो गया। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या है कि इन दिस पोएम, यानी इन दिस पोएम द, यानी in this poem the poet, यानी कह सकते हैं हमारे जो कवि हैं क्या, tell that the beautiful things are the sources of great joy and happiness. यानी इन दिस पोएम, यानी इस जो है कह सकते हैं कविता में, द पोएम यानी द पोएम टेल, यानी जो है हमारा यह कविता हमें बताना चाहता है कि दैट, दैट द यानी ब्यूटीफुल थिंग्स, यानी जो है सुंदर विचार, यानी ब्यूटीफुल मतलब होता है सुंदर, थिंक मतलब विचार, आर द सोर्सेस, यानी सोर्सेस का मतलब होता है जैसे हम लोग कहते हैं ना कि यह हमारे पास सोर्स है, यानी एक कह सकते हैं कि जो माध्यम हो, ऑफ ग्रेटेड यानी ग्रेट जॉय, यानी ग्रेट जॉय मतलब होता है महान खुशियां, एंड हैप्पीनेस मतलब होता है कि जो हमारे मन में एक प्रकार की खुशी उत्पन्न होती है, यानी एक आनंद का भाव उत्पन्न होती है, वह क्या है इसका सोर्स है। क्या कौन सोर्स है, यानी ब्यूटीफुल थिंग्स, यानी सुंदर विचार ही हमारे अंदर की कह सकते हैं जो आनंद है और हमारे अंदर की जो खुशियां है वो उस, वो जो है उसी का क्या है सोर्स है, यानी कौन ब्यूटीफुल थिंग्स। ठीक है, तो आप लोग समझ रहे होंगे कि हम क्या बताना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर कहा गया है कि therefore beautiful things are worth treasuring with the passing of time, यानी there for मतलब होता है, there for का मतलब होता है इसलिए, यानी इसका मतलब होता है इसलिए, इसलिए जो है ब्यूटीफुल थिंग्स यानी सुंदर विचार, आर वर्थ, आर वर्थ मतलब होता है लायक, यानी वर्थ मतलब होता है लायक है किसके, ट्रेजरिंग मतलब होता है संचित, यानी इसका मतलब होता है संचित, यानी संचित है with the passing of time, यानी यह समय के साथ संचित लायक क्या है, सुंदर विचार है। इसलिए हमें क्या करना होगा, सुंदर विचार को संचित करना होगा, जो कि समय के साथ हमें इसके क्या करना होगा, ताकि हम जो है सुंदर विचार के साथ अपने समय को बहुत ही आसान या बहुत ही सरल कर सके। ठीक है, तो आप लोग समझ रहे होंगे, मैं आपको हर एक जितने भी वर्ड हैं उनका हिंदी के साथ आपको एक्सप्लेनर के साथ बता रहा हूँ, ताकि आप सब लोग को एक ही बार में क्या हो, कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। ठीक है, उसके बाद देखिए बच्चों है कि a thing of beauty become more joyful, यानी जो है एक सुंदर विचार हमें क्या देती है, बिकम मोर मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा क्या करती है, जॉयफुल मतलब आनंद और खुशी देती है। यानी यानी उसके बाद देखिए क्या आ गया, creation of God provide energy and happiness and make us feel. Creation का मतलब होता है कि निर्माण, यानी जो है यह क्या करता है, निर्माण, यानी ग्रेशन ऑफ गॉड प्रोवाइड, यानी जो है हमें गॉड के मतलब होता है भगवान हमें क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं, यानी कह सकते हैं कि निर्माण करते हैं। Energy and happiness and make us feel happy, यानी जो है एनर्जी मतलब होता है कि जोश या यानी जो जोश होता है, एंड हैप्पीनेस मतलब खुशी, और क्या होता है मेक अस फील हैप्पी, और हमें जो है क्या करते हैं अंदर से क्या करते हैं, मेक फील हैप्पी मतलब खुशी का आनंद दिलाते हैं। तो भगवान जो है कह सकते हैं सुंदर विचार से हमें जो है निर्माण कराते हैं, यानी एक सुंदर जो है एनर्जी के साथ एक सुंदर कह सकते हैं खुशी and make us feel happy, और हमें जो है अंदर से क्या कराते हैं, एक फील हैप्पी कराते हैं। ठीक है, तो बच्चों देख सकते हैं हमारा central idea बहुत ही सिंपल है, और हमने जो है एक एक शब्द को एक एक शब्द का पोस्टमार्टम करके आपको बताया, ताकि एक एक शब्द का आपको बारीकी से ज्ञान हो और आपको रटना न पड़े। और अगर इसी तरह बच्चों आप देख सकते हैं हमने बहुत ही सिंपल और कीवर्ड के साथ लिखा हूँ कि अगर आप इन कीवर्ड को भी ध्यान में रखेंगे ना तो अपने शब्दों में भी लिख सकें। ठीक है, और बच्चों मैंने ऐसे ही my mother and sixty six का लेकर और भी हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट central idea हमने ऐसे ही शानदार जो है वीडियो के साथ उन्हें भी बनाया। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि देखिए अब समय नहीं है, बस एक बार इसी चैनल के वीडियो पॉपुलर सेक्शन चले जाइए, वहां पर आपको वीडियो मिल जाएगा और वहां से तैयार कर सकते हैं ताकि आपका एक भी नंबर ना कटे। और कमेंट में जरूर बताएगा कि हमारा वीडियो कैसा लगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।